हलो मेरे प्यारे बच्चों कैसे हो आप सब गुड ना हम्म आज मैं आपको एक कहानी बोलूँगी कौन सा कहानी यह आपके बुक नमबर वन में है दब्लू चैकल दब्लू चैकल चैकल किसे बोलते हैं यह एक एनिमल होता है वाइल्ड एनिमल हिंदी में इसे सियार बोलते हैं और यह देखने में फॉक्स की तरह दिखता है फॉक्स और हिंदी में फॉक्स को क्या बोलते हैं लोंडी तो चलो शुरू करते हैं दब्लू चैकल एक जैकल था सियार था जंगल में वो घूम रहा था, उसे खाना नहीं मिला, तो घूमते घूमते वो गाउं के अंदर गुसने लगा, जैसे ही वो गाउं के अंदर एंटर किया, तो कुछ डॉक्स के वहाँ पर उसके पीछे भॉक भॉक के भगाने लगे उसको गाउं से, और शियार जल्दी जल्द में दोड़ दोड़के दोड़ दोड़के एक पेंटर के घर में घुज गया जो पेंट करते हैं और छिपने के लिए जगा खुज खुजा तो उसे क्या मिला एक पॉट दिखाए दिया और उसके अंदर वो चला गया और डॉक्स भी बहुत वहां पर ढूंडे और वो लोग चले गये जैसे डॉक्स चले गये तो सियार जैकल बाहर निकला वहां पर एक मीरर था वो खुद को देखा अरे मैं तो ब्लू कलर हो गया हूं वो बड़ा उदास हो गया अरे वो पॉट के अंदर ब्लू कलर था वो मेरे उपर आ गया अब कोई मुझे पहचान नहीं सारे अनिमल्स उसे देखके डर गये अरे ये ब्लू कलर का कौन आया हमारे यहां पर तो वो कहा अरे अरे वो खुश हो गया अरे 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 देखो कोई डरो नहीं मैं क्या हो मुझे गौट ने भेजा है तुमारे रक्षा के लिए प्रोटेक्शन के लिए और मुझे किंग बना दो तुम लोग तो वो लोग बिले हाँ हाँ गौड ने भेजा है आप किंग बन जाओ तो वो बहुत इंजॉय करने लगा वहाँ पर बैठके खाना पीना सब एक दिन क्या हुआ वो खा रहा था सब उसके पास थे दूर कहीं चैकल लोग उसकी भाई और उसकी कुछ रिल तो हमारा सियार ग्रू कलर का सियार डुक नहीं पाया वो भी हाउलिंग करने लगा और हाउलिंग कैसे होता है ऐसे होता है उसके रिलेटिफ्स जब वहाँ पर और दूसरे चैकल्स वहाँ पर जब हाउलिंग करने लगी ये खुद को रोक नहीं पाया और सब समझ गे कि ये छूट बोल रहा था और उससे भगाने लगे जंगल से और moral of the story क्या है हमारा moral of the story किसी को छूट नहीं बोलना चाहिए छूट बोलेंगे तो हम फस्ट जाहेंगे so never tell a lie thank you